गांधी जी कहते थे कि ना बुरा देखें, ना सुने और ना ही बोले। इन शब्दों में गांधी जी ने बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही है, क्योंकि जब हम बुरा देखेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं और बोलेंगे नहीं तो हमारे मन में रॉन्ग thoughts आएंगे नहीं। आज के समय में एक अच्छा माइंडसेट होना बहुत ज़रूरी है। इसी टॉपिक से रिलेटेड मैं आरजे रितिका लेकर आई हूँ एक नई book summary, battlefield of the mind, जिसको लिखा है Joyce Meyer ने। इस बुक से जानेंगे कि हम क्या करें कि हम अपने आप को इम्प्रूव कर सकें। दोस्तों, जब भी हम बुक के बारे में सुनते हैं तो हमें ये बहुत ही बोरिंग साउंड करता है, लेकिन हमारे पूर्वजों ने कहा है कि किताबों से अच्छा और कोई मित्र हो ही नहीं सकता। तो चलिए आज इस बात को प्रूव करते हैं और बढ़ते हैं इंट्रोडक्शन की तरफ। Battlefield of the Mind यानी मन और मस्तिष्क का युद्ध क्षेत्र। आज हर व्यक्ति अपने मस्तिष्क के कई तरह की जंग लड़ रहा है। समय में बदलाव के कारण आज का समय बहुत ही अनमोल हो गया है। आजकल लोग तो ये भी कह देते हैं कि don't waste my precious time. तो आज की 21वीं सदी का तो ये कहना है। इसलिए अगर हमें आज के समय में अपने आप को स्टेबल रखना है तो ये समरी जरूर सुने और इसे अपनी लाइफ का हिस्सा बनाने की कोशिश करें। आइए जानते हैं उनके बारे में जिन्होंने अपने विचारों को शब्दों में एकत्र करके उसे एक पुस्तक का नाम दिया। वो और कोई नहीं बल्कि Joyce Meyer हैं। उन्होंने नब्बे से ज्यादा किताबें लिखी हैं और जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं वो उनकी बेस्ट सेलर किताब रह चुकी है। हालांकि उनका जन्म 4 जून 1943 को सेंट लुइस में पॉलिन जॉयस हचिसन के रूप में हुआ था। यंग Joyce की देखभाल उसकी मां ने शुरू में की थी, क्योंकि उसके पिता ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सेना की सेवा की थी। सेंट लुइस में ऑफॉलिन टेक्निकल हाई स्कूल से स्नातक, उसने हाई स्कूल के अपने वरिष्ठ वर्ष के तुरंत बाद एक अंशकालिक कार विक्रेता से शादी कर ली। शादी पांच साल तक चली। वो कहती हैं कि उनके पति ने उन्हें अक्सर धोखा दिया और उनसे कई तरह के अपराध करने की मांग की। यही कारण था कि उनका तलाक हो गया। अपने तलाक के बाद मेयर एक इंजीनियरिंग ड्राफ्ट्समैन डेव मेयर से मिलने से पहले स्थानीय बार में बार बार आती थी और उनकी शादी उसी व्यक्ति से 7 जनवरी 1967 को हुई थी। उन्होंने कई अचीवमेंट हासिल की। वो बेस्ट सेलर ऑथर का भी खिताब अर्जित किया। तो चलिए बिना समय को खोए हम शुरू करते हैं आज का ये सफर। राइटर लिखती हैं, जितना ज्यादा हम भगवान के thoughts के बारे में जानेंगे उतना ज्यादा आप विचारों की इंपॉर्टेंस को समझेंगे। इस पर राइटर कहती हैं कि ये मैटर नहीं करता कि आपको कितना नॉलेज है या नहीं है, लेकिन जब आप भगवान के विचारों के बारे में जानेंगे तो कोशिश करेंगे आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा और जिसे आप बहुत इंजॉय करेंगे।
भरोसा नहीं है तो करके देख लीजिए। कहते हैं ना कि मन में जैसे विचार हैं, व्यक्ति वैसा ही हो जाता है। जितने भी तरह के आजकल हम एक्शन लेते हैं, चाहे वो अच्छे हों या बुरे, इन सब के पीछे हमारा दिमाग ही होता है। इसलिए लेखक कहते हैं कि Battlefield of the Mind की स्टडी करना बहुत आवश्यक है। आज के समय के लोग को बॉडी और फ्लैश को संतुष्ट करने में ज्यादा विश्वास रखते हैं। अदर देन अपने आप को, अपने विचारों को ईश्वर से जोड़ना, ये अपनी आत्मा को एटर्निटी तक ले जाना। अगर किसी व्यक्ति के मस्तिष्क में नेगेटिव thoughts हैं तो उसका जीवन भी नेगेटिविटी से भर जाएगा, जिसका ये होगा कि वो अपने जीवन से कभी भी संतुष्ट नहीं होगा और जीवन भर अपने आप को कोसता रहेगा। राइटर ने इस पुस्तक को तीन भागों में बांटा है। पहले भाग में लेखक बताती हैं कि जाना चाहिए कि हम जिस किसी चीज के बारे में सोचते हैं या thoughts रखते हैं तो क्या thoughts रखते हैं। अंग्रेजी भाषा में कहें तो we should taken care of what we think. दूसरे भाग में राइटर स्पिरिचुअलिटी के बारे में बताती हैं, अर्थात हमारे विचारों को भगवान के थॉट से कंपेयर करवाते हैं। अंतिम भाग में लेखक कह रही हैं कि अगर आपने अपने मस्तिष्क से जंग जीत ली तो आपको दुनिया की कोई भी शक्ति हरा नहीं सकती, क्योंकि उस समय आपके पास ईश्वर का साथ होगा। तो Battlefield of the Mind की जर्नी से जुड़ने के लिए बने रहिए हमारे साथ। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। पहले चैप्टर में हमने Battlefield of Mind के बारे में बहुत अच्छे से जाना और ये समझा कि फादर हमारे साथ हैं। अगर हमने ये कंफर्म कर लिया है कि हम अपने thoughts को डेविल के चंगुल से बचाकर उसे स्पिरिचुअल thoughts बनाएंगे, तब जाकर हम मस्तिष्क के युद्ध क्षेत्र में सक्सीड हो पाएंगे। किसी भी चीज को अपनाने से पहले हम सबसे पहले उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को देखते हैं। इसलिए दूसरा चैप्टर हमें पॉजिटिव एंड स्पिरिचुअल thoughts की इंपॉर्टेंस बताता है और हमें ये कंफर्मेशन देता है कि इन्हें अपनाने से हमारे जीवन में बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से चेंजेस आएंगे। मेरे प्यारे लिसनर्स, फादर कहते हैं कि दो तरह के व्यक्ति होते हैं और उसी के हिसाब से उनका दिमाग भी दो हिस्सों में बटा होता है। एक वो जिनका दिमाग शारीरिक संतोष को खोजता है और दूसरा जिनका दिमाग आत्मा को संतुष्ट करने में रहता है। अंग्रेजी में इसे the mind of flesh versus the mind of spirit कहा जाता है। बॉडी को सेटिस्फाई करने वाला व्यक्ति सदैव नेगेटिव विचारों या आज की भाषा में कहें तो फ्लैशी thoughts या negative thoughts के रास्ते में भटकता रहता है और अपने देह को संतुष्ट करने की रास्ते खोजता रहता है। इसी बीच शैतान उससे कई सारे गलत काम भी करवा लेता है, जिसका रिग्रेट उस व्यक्ति को जीवन भर रह जाता है। वहीं दूसरी ओर है वो व्यक्ति जो अपनी आत्मा को फादर की शैडो के अंदर रखने के लिए हमेशा कोशिश करता रहता है।
ईश्वर तक पहुँचने के लिए अलग अलग तरीके के पवित्र स्पिरिचुअल राष्ट्र को अपनाने लगता है। कहीं गीता में श्री कृष्ण को तलाशता है तो कहीं बाइबल में फादर को, कहीं मूर्तियों में संतोष डिस्कवर करता है तो कहीं भजन कीर्तन स्तुति करता है, जिसका रिजल्ट ये निकलता है कि नेगेटिव thoughts उस इंसान के आसपास भी नहीं घूमते और इसी तरह व्यक्ति स्पिरिचुअल रास्ते को अपनाकर अपनी आत्मा को ईश्वर के नाम कर देता है। राइटर कहती हैं कि लाइफ में सक्सेस पाने के लिए अपने माइंडसेट को बदलना पड़ेगा और जब तक माइंडसेट नहीं बदलेगा तब तक लाइफ में स्ट्रगल कभी कम नहीं होगा। ये कभी मत सोचना कि तुम अकेले डिटरमिन्ड होकर सक्सेस को आसानी से अचीव कर लोगे। तुम्हें होली स्पिरिट, जिसका अर्थ होता है पवित्र आत्मा का सहारा लेना होगा, जो फादर से प्रार्थना किए बिना अधूरा है। सच बात तो ये है कि एक सच्चे बिलीवर के लिए सही थिंकिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में आपको ये अपनाने में बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, पर जैसे जैसे आप ये जान जाएंगे कि ईश्वर से फ्रेंडशिप से आप दिन पर दिन ग्रो करने लगे हैं, तब आपको ये फील होगा कि मुझे अब फादर की शैडो में ही रहना है, जिससे मैं फॉर एवर पॉजिटिव विचारों के आसपास ही रहूंगा। बाइबल में लिखा है कि कोई भी पेड़ की पहचान उसके फल से होती है। ठीक उसी प्रकार हमारे जीवन के साथ भी होता है। कहते हैं thoughts बेयर फ्रूट्स। एक अच्छे व्यक्ति के मन में होली thoughts आएंगे और एक डेविल सोच रखने वाले व्यक्ति के अंदर नेगेटिव विचार। तो हमें ये डिसाइड करना है कि हमें अपने आप को किस तरह बनाना है। अब राइटर गिव अप ना करने की सलाह देती हैं। आपकी लाइफ में कितनी भी परेशानियां हो, कितना भी स्ट्रगल हो, आपको कभी भी गिव अप नहीं करना है। वो कहते हैं कि आपको कंटिन्यूअसली लगे रहना है और ये मानना है कि God grace is with you till eternity. दोस्तों, Battlefield of the Mind पुस्तक पूरे विश्वास से कहती है कि अगर आप झील के पास जाओगे तो नदी आपका कुछ नहीं बिगाड़ेगी, अग्नि के पास जाएंगे तो आग आपको नहीं जलाएगी। अगर आपका आपके ईश्वर के लिए सच्चा और पवित्र प्रेम है, अगर आप सबको विश्वास नहीं है तो आप सभी को याद होगा कि हिंदू माइथोलॉजी में प्रहलाद को अपने भगवान विष्णु पर बहुत ज्यादा श्रद्धा और विश्वास था और इसका रिजल्ट ये निकला कि आग की भारी लपटें भी प्रहलाद को छू ना पाई। और एक बार फिर ये प्रूफ हो गया कि स्पिरिचुअलिटी को अपनाने से लाइफ में सक्सेस पाया जा सकता है। ये माना जाता है कि जो हम सोचते हैं वही हम बोलते भी हैं। सबसे ज्यादा डिस्ट्रॉइंग होता है जीभ से निकले गए बाण, जो सीधे दिल को जाकर लगते हैं। इसलिए यदि आपको सही बोलना है तो सही सोचना भी होगा। दिखावे की प्रैक्टिस को छोड़कर मन में पॉजिटिव thoughts को जगह देना पड़ेगा और negative thoughts को फेयरवेल देकर शैतान को मन से जाने को कहना पड़ेगा।
कई बार क्या होता है कि हमें लगता है कि हम लगातार लड़ते जा रहे हैं, पर उसका कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा, पर ऐसा नहीं होता। आप खुद सोचिए कि हमें अपने फ्लैशी और नेगेटिव thoughts को इम्प्रूव करना है, इसे ईश्वर से जोड़ना है, तो क्या ये आसान होगा? नहीं नहीं, ये जर्नी आसान नहीं होगी, पर इम्पॉसिबल भी नहीं है। पर हमें सिमिलर विश्वास के साथ गॉड ग्रेस पर भरोसा रखना पड़ेगा और समय को भी कुछ समय का टाइम देना पड़ेगा। यहाँ पर राइटर मोसेस बाइबल के राइटर का एग्जाम्पल देते हुए हमें समझाती हैं कि जिस जर्नी के लिए उन्हें 11 दिन लगने थे उसमें उन्हें 40 साल लग गए, पर उन्होंने गिव अप नहीं किया और वो लगातार कोशिश करते रहे। अब आप सभी दोनों वैल्यूज के फासले को देखकर ये समझ गए होंगे कि स्पिरिचुअलिटी के पाथ पर चलना जितना ही अच्छा और सही है उतना ही डिफिकल्ट भी। तो अब हम इस विषय पर काफ़ी कुछ जान चुके हैं और ये समझ चुके हैं कि एक अच्छा माइंडसेट के साथ साथ डोंट गिव अप वाले thoughts को भी हमें अपनी लाइफ में ज़रूरत पड़ती है। कुछ चैप्टर्स में हमने ये जाना कि Battlefield of the Mind की लड़ाई जीतने के लिए हमें अच्छे थॉट की ज़रूरत है और साथ ही साथ हमें कांस्टेंट स्पिरिचुअल thoughts को फॉलो करते रहना पड़ेगा। और यहाँ हमें जब कभी निराशा होती है तो हमें हार नहीं माननी है, खुद को और गॉड को समय देना है कि वो हमें सक्सीड होने में मदद करे। अब अगले चैप्टर में लेखक कहते हैं कि thoughts दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव और negative. Positive thoughts positive life create करते हैं, जहां हमें फेथ और होप होता है। पर जब हमारे विचार नेगेटिव होते हैं तो जीवन भी डर और doubt से भर जाता है। रिस्पेक्टेड Joyce ने एक बहुत ही शानदार बात कही है कि जिसमें वो कुछ बताते हैं कि कुछ लोग होप रखने से भी कई बार डरने लगते हैं, क्योंकि उन्होंने उनके जीवन में कई तरह के डिसअपॉइंटमेंट फेस की है, इसलिए उन्हें डर लगता है कि वो फिर से हर्ट ना हो जाए और कोई उनकी उम्मीद को फिर से ना तोड़ दे। राइटर कहते हैं कि उन्होंने भी अपने जीवन में कई सारे दुखों को फेस किया है, पर उन्होंने अपने जीवन में ये भी सीखा कि कभी भी बहुत ज़्यादा कुछ अच्छा हो जाने की होप ना रखें, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा आशा करने लगते हैं तो आपकी खुशी भी बहुत बढ़ जाती है, पर जब आप किसी कारण से वो अचीव नहीं कर पाते हैं तब आपको दुख होता है और उस दुख से अफेक्ट होकर आप अपनी निंदा करने लगते हैं। राइटर कहते हैं कि उन्होंने अपने जीवन में सिर्फ एक ही चीज़ सीखी कि थिंकिंग को नेगेटिविटी के बीच रखने से हर चीज़ नेगेटिव हो जाती है और हमें सब कुछ गलत लगने लगता है। नोवेल में ये भी कहा गया है कि आप हमेशा पॉजिटिव माइंडसेट रखें, भले ही कितनी बुरी सिचुएशन हो, और ये भी ध्यान रखें कि he is having your words with him. ये बुक ये नहीं कहती कि जीवन में सब कुछ अच्छा होता है, पर ये ज़रूर कहती है कि सभी चीज़ें एक साथ होकर काम करती हैं।
अच्छे के लिए और इस प्रोसेस में थोड़ा समय लगता है, जिसके लिए हमें पेशेंस रखना पड़ता है। एक बहुत ही अच्छी बात है वो ये कि अगर हम कभी कोई प्लान बनाते हैं और वो किसी कारण से सक्सेसफुल नहीं हो पाता तो हमें तुरंत अपने आप को उस सिचुएशन में पॉजिटिव तरीके से एडजस्ट करना सीखना होगा। आपको समझाने के लिए लेखक ने एक उदाहरण पेश किया है। वो कहते हैं कि अगर आपने आज सोचा कि आप शॉपिंग पर जाएंगे, पर अचानक से आपकी गाड़ी खराब हो जाए, तो दो ही चीजें होंगी। आपको लगेगा कि मेरी किस्मत ही खराब है, या आप बोलेंगे कि शॉपिंग में जाने का इतना मन था। और दूसरी जगह एक पॉजिटिव माइंडसेट होने वाला व्यक्ति ये सोचेगा कि ज़रूर कोई कारण रहा होगा जिससे मैं नहीं जा पा रहा, या फिर ये भी हो सकता है कि मेरा इस समय घर में रहना ज़्यादा ज़रूरी है, या यही होता है एक समझदार और पॉजिटिव फाइट वाले पर्सन का डिसीजन। एक और एग्जाम्पल देते हुए राइटर हमें समझाते हैं कि एक बार वो किसी ट्रिप पर गए हुए थे और वहां पर उनका कुछ ड्रेस कोड उन्होंने डिसाइड किया, पर कुछ कारण से वो उसे फॉलो नहीं कर पाए थे और उनके सामने दो ऑप्शन थे, या तो मैं चिड़चिड़ा हो सकता था या फिर कुछ और वेयर करके अपने आगे के एडवेंचर को एंजॉय कर सकता था। उन्होंने ये तो नहीं बताया कि उन्होंने क्या डिसीजन लिया या क्या पहनकर वो अपनी ट्रिप पर गए, पर उन्होंने बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात हमें समझाई। वो ये है कि ये मत सोचिएगा कि पॉजिटिव रहने वाले व्यक्ति के साथ ऐसी चीज़ें नहीं होती हैं जिससे वो दुखी और निराश हो, पर सबसे अच्छी बात यह है कि वो व्यक्ति अपने आप को उस समय एडजस्ट कर लेता है, पर negative mind रखने वाला व्यक्ति उसका उल्टा करता है। हर समय वो हर जगह फॉल्ट निकालने में लगा रहता है और उसकी नेगेटिविटी के कारण उसे हर चीज़ ही गलत नजर आती है और फिर वो अपने आप को कर्ज करना शुरू कर देता है। जब आप अपनी परेशानी से गुजर रहे हो और हर सिचुएशन को फेस करने लगेंगे, तब आपको फ्रीडम महसूस होगी। और वो कहते हैं कि अगर आप नेगेटिव पर्सन हैं तो उसका ज़रूर कोई ना कोई कारण होगा। पर फादर कहते हैं कि अब अगर आपने न्यू माइंडसेट रखा है तो बाइबल के अनुसार अब आप एक न्यू पर्सनैलिटी हैं, क्योंकि आपके thoughts के साथ आपकी नेगेटिविटी खत्म हो गई है और वही व्यक्ति ने एक नया कैरेक्टर अपना लिया है। फादर कहते हैं कि अब आपके जीवन की एक नई शुरुआत हो गई है और अब आप एक नए क्रिएचर बन गए हैं। So forget your past and enjoy your new life. Writer बताते हैं कि वो बहुत ही नेगेटिव इंसान थे, पर उन्होंने इसका सोल्यूशन ये दिया कि गॉड कहते हैं कि तुम मुझ पर विश्वास करो, मैं तुम्हें पॉजिटिव बनने में तुम्हारी हेल्प करूंगा। राइटर कह रहे हैं कि मैं रियलिटी को फेस करने में विश्वास रखता हूं और आपको भी यही करने को कहूंगा। एग्जाम्पल की तरह उन्होंने बताया कि अगर आप बीमार हैं तो ये मत बोलिए कि ना जाने कौन से कारण से मुझे ये पेन मिला है, पर इसकी जगह ये कहिए कि गॉड इज हीलिंग मी।
ये कहिए कि मैं जल्द ही ठीक हो जाऊंगा। उनका कहना ये है कि लाइफ में बैलेंस होना चाहिए, पर इसका मतलब ये नहीं कि पॉजिटिविटी को बैलेंस करने के लिए हम नेगेटिविटी का सहारा लें, जबकि हमें पॉजिटिविटी को एक्सेप्ट करना है और नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी से सब्स्टिट्यूट। उनका कहना है कि अगर किसी तरह से चीज़ें उस तरह से नहीं चल रही हैं जिस तरह से हम चाहते हैं, तो भी मैं अलाइव रहूंगा और सर्वाइव करूंगा, क्योंकि वो ये विश्वास रखते हैं कि जीसस डिसाइड इनसाइड हिम। वो कह रहे हैं कि always expect a miracle in your life, क्योंकि जब तक आप कुछ अच्छी होने की होप नहीं रखेंगे तब तक आप सक्सेसफुल नहीं होंगे। गॉड हमेशा अच्छे लोगों की सर्च में रहते हैं जिससे वो उनकी लाइफ को और भी बेटर कर सके। पर बात यह है कि उन्हें नेगेटिव और सोर एटीट्यूड रखने वाला व्यक्ति नहीं चाहिए, पर ऐसा पर्सन चाहिए जो भले मेरी पूजा पाठ ना करे, पर ये विश्वास रखे कि मैं उसके साथ हूँ और पॉजिटिव माइंड रखे। अगर कभी भी कुछ गलत होता है तो फादर उसे सही कर देंगे या एंड में कुछ ना कुछ अच्छा लिखा होगा। एक बार की बात है जो कि इमेजिनेशन बेस्ड है। राइटर फादर से पूछते हैं कि ऐसी कौन सी फीलिंग है जो मैं हमेशा फील करता हूँ। फादर जवाब में कहते हैं एविल फॉरबिटिंग। लेखक ने कभी ये शब्द नहीं सुना, पर उन्हें ये पता चला कि इसका मतलब होता है कि जब हम ऑल द टाइम दुखी होकर ये सोचते रहें कि हमने क्या अचीव नहीं किया, हमारे जीवन में बहुत स्ट्रगल है और भी बहुत सारी बातें, यानी कि जब हम सिर्फ नेगेटिव विचारों के बीच में रहते हैं और ये भूल जाते हैं कि कई सारी अच्छी चीज़ है हमारे आसपास जो हमें बहुत खुशियां दे सकती हैं। तो दोस्तों, अभी तक हम सबने सिर्फ ये जाना कि हमें कहाँ-कहाँ अपने आप पर वर्क करना है, अपने आप को इम्प्रूव करना है। पर अब हम जिस चैप्टर के बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो चैप्टर हमारे लिए और साथ ही लेखक के लिए भी एक चेंज है, जिसे हम देखेंगे कि इस सिचुएशन में राइटर ने क्या किया और कैसे अपनी स्पिरिचुअली जर्नी को रखा। वो अपनी लाइफ का एक एक्सपीरियंस शेयर करते हुए हमें बताते हैं कि एक समय ऐसा आया जो बहुत ही डिफिकल्ट था और उस समय में भगवान या फादर पर भी भरोसा नहीं कर पा रहा था, बहुत कंफ्यूज था और यहाँ तक कि वो कह रहे हैं कि वो बहुत डरे हुए थे कि कहीं वो धीरे धीरे जीसस पर अपना ट्रस्ट ना लूज कर दे। वो बहुत दुखी थे और उनका दुख का कारण था उनका डिसबिलीफ या किसी कारण से ये विश्वास ना रख पाना कि गॉड हमारे साथ है। लेखक ने कई सारे ऐसे लोगों के बारे में सुना था जो जीसस और उनके प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं। तो उन्होंने उन लोगों से ये सुना कि स्पिरिचुअल जर्नी में ऐसी तरह की परेशानियां और डिसबिलीफ की सिचुएशन आना बहुत ही कॉमन है। और उन्होंने ये भी बताया कि जीसस कहते हैं कि जो भी उन्हें पूरे माइंड, सोल और हार्ट से कंटिन्यूसली चाहता है और उनके डिसिप्लिन को फॉलो करता है, वही उनका सच्चा फॉलोअर होता है।
ये बात राइटर के मन में स्ट्राइक कर दी और वो फिर से पहली बार की तरह फादर पर बिलीव करने लगे। उन्होंने एक बात कही कि बहुत ही माइनर चीजें होती हैं जो एक वाइज और स्पिरिचुअल पाथ फॉलो करने वाले व्यक्ति को भी वीक कर देती है। उस समय राइटर ने उन हर पलों को याद रखा जिसे वो बहुत ही ग्रेट मानते हैं और गॉड ने उन्हें उनकी ट्रू और प्योर स्पिरिचुअलिटी thoughts होने के कारण दिए हैं। एक बहुत ही खूबसूरत बात जो Joyce Meyer ने कही कि वो मैं आप सबको बताना चाहूंगी कि एक बिलीवर के मन को और दिल को ये बात क्लियर रहती है कि वो विश्वास करना चाहता है, पर वह माइंड या दिमाग ही होता है जो युद्ध छेड़ देता है। लेखक बता रहे हैं कि डेविल कभी भी आपको डिसअपॉइंट और दुखी करने से झुकेगा नहीं, इसलिए अपने फेथ पर बिलीफ रखना होगा। राइटर बता रहे हैं कि वो उस समय बहुत ज्यादा परेशानी में थे, पर उन्होंने ये ठान लिया था कि उन्हें स्पिरिचुअल thoughts का सपोर्ट नहीं छोड़ना है और उन्होंने वैसा ही किया और अपनी प्रेयर और ट्रस्ट उन्होंने कंटिन्यू रखा। और वो कह रहे हैं कि जिस तरह मैं एक बहुत ही मुश्किल सर्कमस्टांसेस से बाहर आ गया, आप सब भी सिमिलरली बाहर आ जाएंगे। Only you have to trust to your God. अब हम जानेंगे कि स्पिरिचुअल बनने के लिए स्पिरिचुअल thoughts को हमारे इनसाइट डेवलप कराने के लिए हमें कई तरीकों के प्रोसेस को अपनाना पड़ेगा। जैसे जो लोग मेडिटेशन या ध्यान करते हैं, किसी न किसी रूप में वो गॉड को ही याद करते हैं। इन सब तरीकों को अपनाना बहुत ही बेनिफिशियल है। ये ठीक उसी प्रकार है, कोई पेड़ नदी किनारे उसके पानी को पाकर खुद ही ग्रो करने लगे और बड़ा हो जाए, पत्तियों में भी जिसकी खूब जान हो और जो अच्छा फ्रूट देने को भी तैयार हो जाए। हिंदी साहित्य में ये कहा जाता है कि जैसा बोओगे फल वैसा ही पाओगे। ठीक उसी तरह तुम जिस तरह का बोलोगे सामने वाला भी तुम्हें उसी प्रकार का आंसर देगा, पर तुम्हें बोलना भी सही है और बैड थॉट सुनने से भी बचना है। ये हमें ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जितना टाइम हम उस वर्ड और सेंटेंस को सोचने और कोसने में लगाएंगे, उससे ज्यादा हम नई चीजों के बारे में नॉलेज गेन कर सकेंगे अगर हम उसको फॉरगेट कर देंगे। ओवरऑल लेखक कह रहे हैं कि आज के समय के लोग बहुत लेजी हैं, वो कुछ करना नहीं चाहते और बदले में बहुत कुछ पाना चाहते हैं। कई बार वो गलत टीचिंग देने वाले लोगों के ट्रैप में फंस जाते हैं जो उन्हें गलत चीजें सिखाता है। इसलिए राइटर कहते हैं कि कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, केवल बाइबल, गीता, कुरान जैसी स्पिरिचुअल बुक्स को पढ़ें और भगवान पर ध्यान लगाएं। आपको क्या और कैसे करना है उसका पाथ गॉड आपको खुद ही दिखा देगा। गॉड कह रहे हैं ब्लेस्ड पर्सन वो नहीं होता जिसके पास सब कुछ होता है, पर ब्लेस्ड वो होता है जो गॉड पर कंप्लीट फेथ रखता है और सही वक्त आने पर गॉड भी उसका साथ देते हैं। और इसका कारण ये नहीं है कि वो कोई स्पेशल व्यक्ति है, बल्कि ये है कि उसने हर समय, हर वक्त, हर तरह से मुश्किलों में, खुशियों में, सुख दुख में, हर तरह की सिचुएशन में केवल और केवल अपने गॉड को सबसे प्योर रखा है।
क्या आप जानते हैं कि आपके माइंड की एग्जैक्ट कंडीशन क्या है? और एक बात यह भी है कि आपका माइंड समय समय पर चेंज होता रहता है। आप ये नोटिस करेंगे कि कभी बहुत पीसफुल होता है तो कभी बहुत ही परेशान और स्ट्रेस्ड। राइटर कह रहे हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हम कोई डिसीजन ले लेते हैं जो बाद में लगता है कि गलत था या हमने बहुत जल्दी में वो डिसीजन ले लिया। पर वो कह रहे हैं कि ये हर व्यक्ति के साथ होता है। कई बार गॉड पर तुम्हें बहुत ट्रस्ट होगा और कई बार तुम डिसबिलीफ के क्लाउड से घिर जाओगे। वो सोच रहे थे कि कौन सी ऐसी दिमाग की सिचुएशन है जहां पर हम नॉर्मल रहे हैं और वो ऐसा क्या करे कि वो एबनॉर्मल कंडीशन में तुरंत कुछ कर सके। उन्हें ये नहीं पता था कि उनकी लाइफ में चीजें प्रबल इसलिए कर रही हैं क्योंकि उन्होंने अपने माइंड की कंडीशन को स्टेबल करना नहीं आता। राइटर कह रहे हैं कि हमारा माइंड बर्थ से ही एक्सपीरियंस को लेकर नहीं आता। रिन्यूअल ऑफ माइंड की समय समय पर जरूरत पड़ती है। वो बार बार ये बताते हैं कि रिमूवल ऑफ माइंड के लिए खुद को समय दें, क्योंकि एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें माइंड समय लेता है। इस बुक को पढ़ने के बाद आपको कई जगह लग सकता है कि आपकी लाइफ नॉर्मल नहीं है। इसमें अपने आप को परेशान करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये मत सोचें कि किसी ने हमें कह दिया कि फादर सेवियर हैं तो हमें कर्म करना ही बंद कर देना है। सबसे पहले तुम अपनी प्रॉब्लम का कारण रिकॉग्नाइज करो, क्योंकि रिकॉग्नाइज करना ही रिकवरी का पहला स्टेप है। वो बताते हैं कि वो भी बहुत सारा मेस फील किया करते थे और उन्हें लगता था कि उनकी लाइफ में उन्हें बहुत सारी जगह पर रॉन्ग थिंकिंग के साथ डिसीजन लिया है। उन्हें यह भी एहसास हुआ कि वो रॉन्ग थिंकिंग के एडिक्टेड थे, पर जब धीरे धीरे उन्होंने स्पिरिचुअल रास्ता अपनाया और little by little hit and trial method को अपनाया तो उन्होंने देखा कि फ्रीडम और डिलीवरेंस से वो ब्लेस्ड हुए। डेविल हमेशा ये कोशिश करेगा कि आप अपने माइंड पर रिन्यूएबल ना कर पाएं। बात यह है कि ये कैसे समझ आए कि कौन सी दिमाग की कंडीशन सही है। इसका जवाब राइटर इस तरह से देते हैं कि हमारी बुक के सेकंड पार्ट में हम अब नॉर्मल और एबनॉर्मल माइंडसेट के बीच का डिफरेंस बहुत अच्छी तरीके से समझ जाएंगे और इसी तरह हम अपने माइंड की सही कंडीशन के बारे में जान जाएंगे और फिर हमें जीत मिल जाएगी। इस चैप्टर में राइटर बताते हैं कि माइंड और स्पिरिट एक साथ काम करते हैं। वो बता रहे हैं कि उनके हिसाब से एक प्रिंसिपल वर्क करता है। वो ये है कि the mind ends and provide support to the spirit. इसका मतलब ये है कि दिमाग आत्मा को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। बाइबल के अकॉर्डिंग राइटर बताते हैं कि जब कोई पर्सन होली स्पिरिट को फॉलो करता है तो वो जीसस को भी फॉलो करता है और तब फादर अपने thoughts का घर उस पर्सन के अंदर ड्वेल कर लेते हैं और जब ये हमारी आत्मा तक पहुंचते हैं तो आत्मा उसकी इंपॉर्टेंस को समझती है और ये हमारे दिल की आंखों को भी खोल देती है और दिल की मदद से हमारा दिमाग भी खुल जाता है।
जब यहाँ पर हम स्पिरिचुअल पर्सन के बारे में जानते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि स्पिरिचुअलिटी और ट्रस्ट करना हमें नेचुरल बनाता है। होली स्पिरिट की एक कोशिश होती है कि वो हमें हमारे अंदर एनलाइटनमेंट पैदा करे, पर हमारा दिमाग इतना व्यस्त रहता है कि वो हमें ये करने से रोकता है। पर ये एबनॉर्मल कंडीशन है और दिमाग की नॉर्मल कंडीशन है कि उसे रेस्ट में रहना है, ना कि ब्लैंक। हमारे दिमाग में हर वक्त वरी, एंजाइटी और स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें शांत, क्वाइट एंड पीसफुल रहना चाहिए। इस चैप्टर से आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि माइंड को नॉर्मल कंडीशन में रखना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप अपने माइंड को बहुत ही बिजी रखेंगे तो आप होली स्पिरिट को समझने में अपने आप को केपेबल नहीं बना पाएंगे। वो बता रहे हैं कि वो गॉड से कंटिन्यूसली कहते रहते हैं कि जो फादर उनके इनसाइड है उससे वो यही कहें कि वो उन्हें अंदर की सारी चीज़ें रिवील करे, जिससे वो अपने बारे में और जान सके और इम्प्रूवमेंट कर सके। पर साथ ही साथ उन्होंने बताया कि वो अपनी लाइफ के शेड्यूल में इतना बिजी रहते हैं कि ऑफर की जा रही चीज़ों को वो समझ नहीं पाते थे और कहीं ना कहीं वो स्पिरिचुअलिटी से दूर होते जा रहे थे। एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल देते हुए बताते हैं कि मान लीजिए एक कमरा है और उस कमरे में दो व्यक्ति हैं। उनमें से एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति एक सीक्रेट बताना है, पर अनफॉर्चुनेटली वहां पर बहुत ज्यादा शोर है। इस कंडीशन में भले ही सामने वाला पर्सन कितना भी तेजी से बोले, सुनने वाला पर्सन उसकी आवाज को समझ नहीं पाएगा जब तक वो कॉन्सेंट्रेट ना करे। ठीक उसी प्रकार हमारे माइंड के साथ होता है। गॉड की आत्मा हमें जो समझाने की कोशिश करती है वो हमारी आत्मा तक नहीं पहुंच पाता, क्योंकि अपने बिजीनेस के कारण हम उसके लिए पर्याप्त समय निकाल ही नहीं पाते। तो इस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए? इसका जवाब राइटर देते हैं कि हमें माइंड और आत्मा दोनों को साथ में लेकर प्रे करना चाहिए, जिससे दोनों एक साथ चले और हमें भगवान की विजडम भी मिल जाए। बहुत ही अच्छी बात बताते हुए लेखक कहते हैं कि टंग और इंटरप्रिटेशन एक साथ काम करते हैं। अपनी आत्मा को यूज करके हम अपनी जीभ या मुंह से कुछ बोलते हैं, पर माइंड का इस्तेमाल करके ही सामने वाला उसे इंटरप्रेट करता है। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है जहां पर दिमाग और आत्मा एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है। हमने ये समझा कि हमें माइंड को नॉर्मल कंडीशन में रखना है, क्योंकि शैतान ये जानता है कि आपका दिमाग ओवरबर्डन चीज़ों से बहुत जल्दी अफेक्ट हो जाता है, तो वो बार-बार कोशिश करता है कि आपका माइंड और आत्मा एक साथ काम ना कर सके, जिससे आप स्टेबल ना हो पाए। ओवरऑल वो कहते हैं कि आप ये ज़रूर सोचें कि आपका दिमाग नॉर्मल कंडीशन में है या नहीं।
इसके पहले चैप्टर में हमने ये जाना कि माइंड का नॉर्मल रहना बहुत ही ज़रूरी है और अगर ये एबनॉर्मल है तो हमें इसे नॉर्मल बनाना होगा। इस चैप्टर में हम माइंड की दूसरी एबनॉर्मल कंडीशन के बारे में सुनेंगे। वो है हमारे दिमाग का हर वक्त इधर से उधर घूमना। Mind keeps wandering here and there all the time. जब हम कंसंट्रेट करने के एबल नहीं रहते हैं, तब हमारा माइंड बहुत ही जल्द शैतान अटैक कर लेता है। वो बता रहे हैं कि लोगों का माइंड इधर से उधर घूमता रहता है और हर समय वो सोचने या ओवर थिंकिंग में ही लगा रहता है। इसका कारण राइटर ये बताते हैं कि वो लोग प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन ही नहीं लगाते हैं, जिसमें वो हर समय कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं। वो कह रहे हैं कि अगर आपको लगता है कि किसी कारण से कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं तो ज़रूर आपके टाइट शेड्यूल में कोई प्रॉब्लम है और विटामिन बी की आपको डिफिशियंसी है। दूसरी चीज़ वो ये बताते हैं कि शैतान आपको उस समय अटैक करता है जब आप टायर्ड रहते हैं, क्योंकि उस समय आपका उसको रेजिस्ट करने की शक्ति नहीं होती। इस बात का फ़ायदा उठाते हैं। उनके हिसाब से lack of concentration is the reason behind lack of comprehension. Writer ने एक बहुत ही सही कोट बताया है जिससे आप अपनी लाइफ में हर चीज़ों में फोकस कर सकते हैं। वो ये है कि कीप योर फुट। इसका मतलब है कि आपको अपनी लाइफ में जो भी काम कर रहे हैं उस पर स्टेबल रहना है। और कीप योर फुट का मतलब होता है कि इधर उधर वंडर करने की बजाय एक जगह स्टेबल रहें। वेबस्टर डिक्शनरी के अकॉर्डिंग वॉन्डर का मतलब होता है moving here and there aimlessly. मैं आपको फिर से एक बात याद दिला दूं कि हमारा माइंड ही बैटलफील्ड है जहां डेविल हमें अटैक करेगा। तो चाहे आप किसी भी तीर्थ स्थान में हो, मंदिर में हो, चर्च में हो, गुरुद्वारे में हो या मस्जिद में हो, अगर आपका दिमाग उसी जगह कंसंट्रेटेड नहीं है तो शैतान वहां भी अपनी जगह बना लेगा और आपका माइंड फिर कहीं ना कहीं वॉन्डर करने लगेगा। डेविल ये बात बहुत अच्छे से जानता है कि अगर आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट को सक्सेसफुल करना चाहते हैं तो सबसे पहले डिसिप्लिन ऑफ माइंड ज़रूरी है और लैक ऑफ कंसंट्रेशन के कारण कई बार इस फील्ड में आप हार जाते हैं। राइटर कहती हैं कि जब आपके साथ ऐसा हो कि आपको कोई कुछ कह रहा है पर उस समय आपका दिमाग इधर से उधर वॉन्डर करता है, तो आप खुद को शांत करने के लिए स्पिरिचुअल मीन्स का सहारा लें। जैसे आप फादर के बारे में ऑडियो सुने, उनकी कहानियां सुने, उनके बारे में जाने, उन पर बनाए गए हुए गाने को सुने। इससे आपका मन शांत होगा और भटकना बंद कर देगा। Joyce आप सबको समझा रहे हैं कि शैतान जानता है कि हम कहीं ना कहीं एक लूप होल छोड़ देते हैं जिससे हम डेफिशिएंट लगने लगते हैं। इसलिए हमें अपने माइंड को प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन सिखाना है जिससे वो एक जगह स्टेबल रहे और पूरे फोकस के साथ अपना काम कर सके। बहुत सारी डिक्शनरी के अकॉर्डिंग वॉन्डर की अलग अलग मीनिंग है। जैसे अगर हम वॉन्डर को नाउन माने तो वॉन्डरर का मतलब होता है फीलिंग ऑफ पजलमेंट और doubt.
और अगर इसको क्रिया की तरह देखें तो इसका मतलब होता है क्यूरियोसिटी और doubt से भरे होना। राइटर कहती हैं कि उन्होंने ये नोटिस किया कि उनका माइंड इधर से उधर वॉन्डर करे। इसके अलावा उनके पास कई सारे ऐसे काम हैं जो वो कर सकती हैं और जो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Overall see don't want to be in a condition of wandering mind. Joyce Meyer कहती हैं कि wandering gives birth to confusion और सही कहें तो वॉन्डरिंग और confusion एक दूसरे के रिलेटिव हैं। अपना एग्जाम्पल देते हुए राइटर बताती हैं कि उन्होंने अपनी लाइफ का बहुत कीमती समय वेस्ट कर दिया, पर धीरे धीरे उन्होंने ये जाना कि शैतान कैसे हमारे दिमाग, जो युद्ध क्षेत्र है, उसको फुल ऑफ थॉट से भर देता है, जिससे हम कांस्टेंट ट्रायल के बाद भी अपना एम अचीव नहीं कर पाते। confusion के बारे में और डीप से समझने के लिए राइटर कहती हैं कि जब हम अपने मन के किसी भी वाय को समझने की कोशिश करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सही है और क्या गलत, तब उस समय रीजनिंग का जन्म होता है और इसी रीजनिंग के कारण हम अपने डिसीजन को डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि या फिर वो कारण हमें प्रैक्टिकल नजर नहीं आता या फिर वो किसी तरह से हमारे लिए कंफर्टेबल नहीं होता। इस बात को समझाने के लिए राइटर ने बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया है। वो बताती हैं कि एक बार उन्हें एक मीटिंग में जाना था, तभी उन्हें याद आया वहां एक महिला आएंगी जो एक बहुत ही अच्छी इंसान है। तभी राइटर ने सोचा उनके अच्छे कामों के लिए जरूर मुझे उन्हें कुछ गिफ्ट देना चाहिए। तभी उन्होंने आंखें बंद की और सोचा कि उन्हें ऐसा क्या गिफ्ट देना चाहिए जो उन्हें पसंद आए। तब उनकी नज़र उनकी एक नई ड्रेस पर पड़ी जो उन्होंने तीन महीने पहले खरीदी थी, पर उन्होंने एक बार भी नहीं पहनी थी। उनके अकॉर्डिंग गॉड इसीलिए चाहते थे कि ये ड्रेस उन्हें दे दें, पर वजह बताती हैं कि उनके दिमाग में उन्हें ड्रेस देने से मना कर दिया, क्योंकि राइटर ने वो ड्रेस अभी तक नहीं पहनी थी। वो बहुत एक्सपेंसिव थी और राइटर उसे पहनना चाहती थी, इसलिए उन्होंने खुद से ड्रेस को देने से मना कर दिया। वो बताती हैं कि एक बार फिर एक मीटिंग हुई जहां पर रूथ एनन को आना था। उन्होंने फिर ये रियलाइज किया कि उन्हें कुछ देना चाहिए और सेम इंसिडेंट उनके साथ हुआ। उनको फिर वो अपना पसंदीदा नए एक्सपेंसिव रेड ड्रेस दिखाई दी, पर उन्होंने सोचा कि नहीं, वो अपनी नई ड्रेस उन्हें नहीं दे सकती। पर फिर उन्होंने एक बार सोचा कि शायद ये ड्रेस अभी तक इसीलिए नहीं पहनी होगी क्योंकि ये गॉड ने उनके लिए नहीं बनाई है। और यही हाँ ना के बीच की फाइट को राइटर ने रीजनिंग का नाम देकर बताया है। वो ये बात बता रही हैं कि स्पिरिचुअल मैन और नेचुरल मैन में एक अंतर होता है। ओवरऑल कहने की बात यह है कि स्पिरिचुअल मैन कह रहा है कि उन्हें अच्छे व्यक्ति को कुछ देना चाहिए, वहीं दूसरी ओर नेचुरल मैन इतनी एक्सपेंसिव ड्रेस उन्हें देने से मना कर रहा है। प्यारे दोस्तों, आप लोगों के मन में एक क्यूरियोसिटी हो रही होगी कि मैंने उन्हें अपनी ड्रेस दी या नहीं।
पर मैं आप सबको ये बता दूं, मैंने उन्हें ड्रेस दे दी जिसे वो अब ऑफिस में ओकेजनली पहन कर आती हैं। एक हिसाब से गलती हमारी ही है कि जो भी हम वर्ड कहते हैं हम उसे समझते नहीं हैं। स्पिरिचुअल वर्ल्ड जो भी हमें कहता है वो फादर द्वारा होता है, इसलिए हमें वहां ये नहीं देखना चाहिए कि ये लॉजिकल है या नहीं। एक बहुत ही अच्छी चीज़ ये है कि रीजनिंग confusion के लिए दरवाजे खोल देती है। सही कहें तो reasoning and confusion goes together. हम हमेशा उस चीज़ में कंफर्टेबल होना चाहते हैं जहां हमें रीज़न मिले, लॉजिक मिले, अंडरस्टैंडिंग मिले, पर ये सब चीज़ें मिलने के बावजूद भी हम जिस डिसीजन पर आते हैं ज़रूरी नहीं है वो सही हो, क्योंकि जो डिसीजन हमने लिया है वो रीजनिंग और confusion में लिया है। राइटर ने कहा है कि वैसे तो mind and spirit goes together, पर स्पिरिट ज़्यादा नोबल ऑर्गन हो, इसलिए हमेशा प्रायोरिटी आत्मा को ही देनी चाहिए। एक बात याद रखिए, आपको अगर कभी ऐसा लगता है कि स्पिरिट गलत है तो समय लेकर सोचिए, फिर डिसीजन लीजिए, पर रीजनिंग को इससे बाहर रखिए और ऐसा करने से आप कभी कंफ्यूज्ड नहीं होंगे। कई बार गॉड हमारे जीवन में बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क छोड़ देते हैं, वो इसलिए क्योंकि वो देखना चाहते हैं कि हम उन पर फेथ रखने में कितनी कांस्टेंट हैं। एक बहुत ही अच्छी बात राइटर कहती हैं कि उन्हें कोई लॉजिक रीजन नहीं चाहिए, पर गॉड से ये चाहती हैं कि वो सारी चीज़ें रिवील कर दें, जिससे वो एक ऐसा डिसीजन ले पाएं जो स्पिरिट और माइंड दोनों एक्सेप्ट कर ले। वो कहती हैं कि जितनी कम कीजिए तुम्हें पता होगी उतनी खुश तुम रहोगी, क्योंकि तुम्हारा माइंड वॉन्डर करने के लिए कोई जगह ही नहीं बचेगी। वो कहती हैं उन्हें लगता है गॉड कहते हैं कि तुम्हारी रीजनिंग की तुम्हारे अंदर confusion और मेस को क्रिएट करती है, और इसका रिजल्ट ये रहता है कि जो गॉड तुम्हें देना भी चाहते हैं वो नहीं दे पाते। ये जो confusion की सिचुएशन होती है आपको बहुत डिप्रेस्ड और एग्जॉस्ट कर देती है। वो बता रही हैं कि जिस तरह शराब, ड्रग्स और स्मोकिंग का एडिक्शन हो जाता है, ठीक उसी तरह लोग रीजनिंग के एडिक्टेड हो जाते हैं, जो बहुत ही पॉइजनस होता है और हमें मेंटली और फिजिकली तोड़ देता है। आपको अगर Battlefield of the Mind जीतना है तो अपने दिमाग को प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन सिखाना पड़ेगा, जिससे आप रीजनिंग से दूर रहे और फिर confusion से और खुशी-खुशी Battlefield of the Mind आप जीत जाएं। पिछले चैप्टर में हमने वॉन्डरिंग माइंड के बारे में पढ़ा, जो रीजनिंग के कारण हर समय confusion की स्थिति में रहता है। इस चैप्टर में हम doubt और अनबिलीफ के बारे में पढ़ेंगे, जहां हम ये जानेंगे कि ये दोनों एक दूसरे से सिमिलर हैं या फिर अलग। कहा जाता है कि ये दोनों शब्द एक ही हैं, पर जब आप इनकी मीनिंग को समझेंगे तब आपको ये पता लगेगा कि ये दोनों शब्द अलग-अलग हैं, क्योंकि डिक्शनरी के अकॉर्डिंग doubt का मतलब होता है मल्टीपल ऑप्शंस का होना जहाँ हमें किसी एक चीज की क्लैरिटी ना हो, वहीं दूसरी ओर अनबिलीफ का मतलब होता है डिसओबीडियंस। तो हमें ये जानना होगा कि डेविल हमें एग्जैक्टली किस चीज से अटैक कर रहा है। राइटर एक स्टोरी बताते हुए कहती हैं कि एक व्यक्ति था जो बहुत ही बीमार रहा करता था और अपनी बीमारी को सही करने के लिए वो अलग-अलग तरह की धार्मिक पुस्तकों की मदद लिया करता था और ये विश्वास रखता था कि वो जल्द ही ठीक हो जाएगा। उसका फेथ गॉड के ऊपर बहुत ज्यादा था और इसी कारण डेविल उसे doubt की सिचुएशन में डालना चाहता था, क्योंकि उससे रिकवर करने में समय लग रहा था और इसी बात का डबल फायदा उठाना चाह रहा था कि जिससे वो व्यक्ति ईश्वर पर बिलीव करना कम कर दे। यही है doubt की सिचुएशन, जहां हमें समझ नहीं आता कि क्या सही है और क्या गलत। बाइबल भी कहती है कि अगर हमें गॉड के वर्ड्स याद हैं तो डेविल भी हमें doubt की सिचुएशन में फंसा लेगा, तो हम बच जाएंगे। राइटर ने doubt और डिसबिलीफ की सिचुएशन को समझाने के लिए एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल लिया है। उन्होंने अब्राहम और सारा का एग्जाम्पल लिया है, जो हस्बैंड वाइफ हैं। वो बताते हैं कि इन दोनों की कोई भी चाइल्ड ना हो पाने के कारण इनका रिलेशनशिप और इन लोगों में हमेशा फाइट होती रहती थी। पर अब्राहम का फादर के ऊपर बहुत बिलीफ है, पर अगर ज्यादा समय तक उन दोनों को कोई चाइल्ड नहीं हुआ तो उन लोगों के मन में thoughts ऑफ doubt आएंगे और उन्हें भगवान के प्रति डिसबिलीफ होगा, जिसके कारण कुछ समय बाद वो भगवान को डिसओबे करना शुरू कर देंगे। गॉड कहते हैं कि कोई ऐसी डिजायर हो जिसे आप सफल करवाना चाहते हो, डेविल के डिसबिलीफ के अटैक के कारण आपका बिलीव थोड़ा वीक हो जाए। इसमें गलती आपकी नहीं है, बस आपको अपने बिलीव को बहुत ही स्ट्रांग रखना है कि किसी भी तरह से डेविल आप पर अटैक ना कर पाए। बात ये नहीं है कि हम फादर पर विश्वास नहीं करते हैं, बात ये है कि डेविल अपने लाइफ से अपने बिलीव को डिस्ट्रॉय कर देता है। एक एग्जाम्पल देते हुए राइटर बताते हैं कि एक दिन ऐसे ही वो हर दिन की तरह अपनी बेडशीट सही कर रही थी, तभी अचानक उनके मन में एक ख्याल आया। उन्हें ये रियलाइज हुआ कि वो भी गॉड के जो उन्होंने फादर से सीखा है दूसरों को टीच कर सकती हैं और दूसरों को भी स्पिरिचुअल thoughts में मदद कर सकती हैं। तभी उन्होंने अपनी आंखें बंद की और जीसस को याद किया। तभी फादर भी राइटर की बात पर अग्री हो गए। वो कहती हैं कि मेरे पास ऐसा कोई प्रूफ नहीं है जिससे मैं ये साबित कर सकूं कि उनकी फादर के साथ बातें होती हैं, पर अगर आप लोग बिलीवर हैं तो आप ये जरूर जानते होंगे कि कैसे हर बात पर गॉड हमारी मदद करते हैं और हमसे कम्युनिकेट भी करते हैं। एक और बहुत ही महत्वपूर्ण बात।